आप्लाई करूँगी विप्ट क्रीम, और इसमें प्लेस कर दूँगी एक flavor vanilla sponge का, इसे अच्छे से मैं soak कर लोंगी plain water से, और अब में spread करूंगी इसमें butterscotch crush, और अब में ले रही हूँ whipped cream और थोड़ा सा और क्रश जिसे मैं अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी और अब मैं एड़ करी हूँ बटर स्कॉच क्रण्च जिसके उपर मैंने थोड़ा सा और विप क्रीम लेकर अच्छे से स्प्रेड कर लिया है ताकि यह स्पॉंज में अच्छे से बैठ जाए और अब मैं सेकेंड लेयर और सारे प्रोसेस को मैं रिपीट करूंगी अब मैं रख दूंगी टॉप लेयर और इसकी करूंगी क्रम कोटिंग क्रम कोटिंग करने के बाद इसे मैं 10-15 मिनिट के लिए रख दूंगी फ्रेज में ताकि जो क्रम है वो अच्छे से सेट हो जाएं तो मैंने फ्रिज में से केक को निकाल लिया है और अब मैं इसकी करूंगी फाइनल कोटिंग केक की फिनिशिंग हो चुकी है और अब मैं पैलेट नाइफ पे थोग से ड्रॉप्स ले रही हूँ यलो कलर का साथ में केक की साइड वॉल्स पे इस तरह से डोट डोट करके लगा दूँगी स्क्रापर की हालव से मैं कलर को तो spread कर लूँगी, scrapper को आपको एक जगा पी रखना है, सिर्फ turn table को घुमाना है, थोड़ा सा water spray कर लूँगी, ताकि जो color है वो easily spread हो सके, इस थरह color अपलाई करने से color तो कम लगता ही है, साथ में एक shading का effect भी आता है, और अब same process में cake के top के उपर में करूँगी, थोड़ा सा water spray कर लिया मैंने, ताकि जब मैं scrapper से spread करूँ, तो color easily spread हो सके, तो लीजिए color अच्छे से spread हो चुका है, दही कितनी अच्छी shading एक आई है, और color भी मुझे जादा नहीं लगा, तो मैं एक design बनाऊंगी अब, जिसके लिए मैं इस्तमाल कर रही हूँ, यहाँ पे silicon brush, तो side walls पे मैं just brush को उपर नीचे, उपर नीचे करके इस तरह से घुमाती रहूँगी, और साती साथ turn table को भी मैं घुमाती रहूँगी, ताकि एक wavy lines बने, एक wave जैसा effect आई इसमें, और अब cake के उपर भी मैं इस तरह से design बनाऊंगी, सिर्फ brush को मैंने एक जगा पे रखा, और सिर्फ turn table को मैं घुमाऊंगी, देखिए इस तरह से एक design बन जाएगा, तो आज मैं बना रही हूँ, calendar theme cake without fondant, तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे छोड़ा से calendar बनाया है, paper का, और इस से मैं marking कर ले रही हूँ, cake की top पे कि मुझे कितना बड़ा calendar बनाना है, तो अब मैं छोड़े छो और date को लिखने के लिए, marking बहुत ही हलके हाथों से कीजिएगा, तो अब मैं brush की help से इस तरह से जो मैंने marking किये हैं, उन्हें ट्रॉ कर लूँगी, मैंने यहाँ पे gel color का इस्तमाल किया है, और अब मैं लिखूंगी days और dates, चुकि यह बेंगॉली calendar है, तो मैं बेंगॉली मे लिख रही हूँ, तो यहाँ मैंने piping bag में ले लिया है, rose nozzle और white color की whipped cream, और जिससे मैं बनाऊंगी कुछ roses, इसके उपर मैं spray कर रही हूँ, red color का spray color और silver spray, जिससे मैं place कर दूँगी आप cake की top पे, तो मैंने piping bag में बढ़ लिया है, green color की whipped cream और इस तरह से मैं design बना रही हूँ, बिना किसी nozzle के, और अब मैं ले रही हूँ, yellow color की whipped cream, जिससे मैंने टॉप पे थोड़ से flowers बनाए हैं, और बना रही हूँ, border, तो ये है मेरे cake का final look, calendar, theme cake without fondant, कैसा लगा ये cake decoration idea आपको, प्लीज पताए मुझे comment section में, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, तो इसे like, comment, share जरूर कीजिए, मेरे channel को भी जरूर subscribe कीजिए, और हाँ, bell icon को जरूर press कीजिएगा, तक कि मेरे आने वाली वीडियो की notification आपको मिल सके, तो मिलती हूँ, एक नए वीडियो में, एक नए recipe या फिर एक नए cake decoration idea के साथ, तब तक के लिए, बाबाई!